ये शिश्वी प्रधान मन्ती जी को जिनको सुनने के लिए विश्व अपनी पल के भी छाय बैठा होता है वैसे हमारी सासा राम की धर्ती पे आदरणीय प्रधान मन्ती जी को हमनतित करना चाओंगी वो आए और हमारे शाहबाद की जंताओं को अपना मुद्धन दे आदर्णिये परधान मंती जी भारत माता की भारत माता की बिहार के स्वाभि माने और महंती भाई बहन आप सभे के परनाम अन्नदाता महनत कस किसान भाई लोग के इदान के कटोरा कहल जाए गरवशाली धर्ति के हम नमन करताने माम मुंडेश्वरी ताराचंडी माता के इपावन भुमी पर रोवा सब के अभिननन करताने बिहार के मुख्य मंत्री श्रिमान नितिश कुमार जी केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे साथी RKC जी बिहार भाजपा के अध्यक्ष दक्तर संजय जैस्वाल जी VIP पार्टी के अध्यक्ष बाई मुकेश सहनी जी भाजपा साउसर बाईच्षेदी पासवान जी और मेरे प्यारे भाई और बैनो साथियों फाली में बिहार ने अपने दो सपुतों को खोया है जिनोंने यहां के लोगों को दसकों तक सेवा की है मेरे करीबी मित्र गरीबों दलीतों के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले और आखरी समय तक आखरी सास तक मेरे साथ रहने वाले राम बिलास पासवान जी उन्हें मैं अपनी सरद्धान ली अर्पित करता हूँ उसी प्रकार से बाबू रगोस प्रसाथ सेंजी ने भी गरीबों के उत्थान के लिए निरंतर काम किया बो भी अब हमारे बीच नहीं है मैं उन्हें भी अपनी आदर पुर्वक सरद्धान ली अर्पित करता हूँ साथियों आज रहतास के साथ साथ आज पास के अन्य जिलों के साथी भी यहां आए है तक्रीक के माद्यम से भी काफी साथी और NDA के उमीदवार हमारे साथ पुड़े है मैं आप सभी का अभिनंदन करता हूँ भाई और बहनो सबसे पहले तो मैं बिहार के लोग इतनी बड़ी आफदा का दटकर मुकाबला कर रहे हैं कोरोना महमारी से बचने के लिए तेजी से जो फैसले लिए गए हैं जिस तरह बिहार के लोगों ने काम किया नितिजी के नेत्रूतों में एंडिये सरकार ने काम किया उसके नतीजे आज दिछ रहे हैं दुनिया के बड़े बड़े अमीर देशों की अहालत किसी से भी छिपी नहीं है अगर बिहार में तेजी से काम न हुआ होता तो ये महमारी न जाने कितिने साथियों की हमारे परिवार जनों की जान ले लेती कितना बड़ा हाहा कार मचता इसकी कोई कलपना भी नहीं कर सकता लेकिन आज बिहार कोरोना का मुकाबला करते हुए सारी सावधानियों के साथ लोग तंत्र का परवम मना रहा है साथियों मैंने बिहार के बहुत से लोगों के साथ करीब से काम किया है उनसे बहुत कुछ सीखा भी है एक बात जो बिहार के लोगों में बहुत अच्छी होती है वो है उनकी स्पस्टता कभी बिहार के लोग कन्फूजन में नहीं रहते किसी ब्रह्म में नहीं रहते मैं और एक बदाई भी देना चाहता हूँ बिहार के लोगों को ये बदाई इसलिए देना चाहता हूँ क्योंकि चुनाव के इतने दिन पहले ही उन्होंने अपना स्पस्ट संदेश सुना दिया जितने सर्वे हो रहे हैं जितनी रिपोर्ट आ रही है सब में यही आ रहा है बिहार में फिर एक बार NDA सरकार बनने जा रही है लेकिन मेरे बिहार के प्यारे भाईयों भेनों हर चुनाव में ऐसा भी होता है जब कुछ लोग प्रम फैलाने के लिए एक दो चहरों को अचानक बड़ा दिखाने लग जाते हैं कभी किसी नई शक्ति के उपरने की बाते फैलाई जाती है लेकिन इसका मतदान पर कोई असर नहीं पड़ता बिहार का मतदाता तो इतना समझदार है कि वो ब्रम फैलाने वालों की हर कोशिस को खुद ही नाकाम कर रहा है बिहार के लोगों ने मन बना लिया है बिहार के लोगों ने ठान लिया है कि जिनका इतिहास बिहार को बिमारू बनाने का है उन्हें आज पास भी नहीं फटकने देंगे बाई बहनी लोगन बारत के दिल बाटे बिहार बारत के सम्मान बाविहार बारत के स्वाभिमान बाविहार भारत के सुस्कार बाविहार आजादी के जैगोस बाविहार संपुर्ण क्रांटी के संखनात बाविहार आत्मा दिर्भर भारत के पर्चंबा बिहार देश के सुरक्षा हो या देश के विकास बिहार के लोगन सबसे आगे रहलन बिहार के सपूत गलवान गाटी में तिरंगा के खातीर शहीद हो गई लेकिन भारत माता के माथा ना जुके देले पुलवा मा हमले में भी बिहार के जवान शहीद भाई लें हम उनके चरान में सीज चुकावतानी सद्धन्जली देवतानी बिहार अब विकास की और तेजी से बड़त बात है अब बिहार के कोई बिमारू बेबस राज्यन नहीं कह सकत लाल्टेन के जवाना गईल पिछले छर सालन में बिजली के खपत तीन गुना बढ़ गईल बाटे भाई और बैनों अंधरे से उजाले की और बढ़ना इसी को कहते हैं बिहार के लोग भूल नहीं सकते वो दीन जब सूरज जलते का मतलब होता था सब कुछ बंद हो जाना थप पड़ जाना आज बिजली हैं सडके हैं लाइटे हैं और सबसे बड़ी बात वो माहोर है जिसमें राज्य का सामान्य नागरी बिना बिना डरे रह सकता है बिना डरे जी सकता है वो दिन जब सरकार चलाने वालों की निगरानी में दिन दाड़े जकेती होती थी हत्याएं होती थी रंगदारी बसुली जाती थी वो दिन जब घर की पिटियां गर से निकलती थी तो जब तक वापस ना आ जाएं माता पिता की सांस अठकी रहती थी जिन लोगों ने एक-एक सरकारी नोकरी को हमेशा लाखों करोडों रुपिय कमाने का जरिया माना जिन लोगों ने सरकारी नियुक्तों के लिए बिहार के नवजमानों से लाखों की रस्वत खाई वो फिर बढ़ते हुए बिहार को लल्चाई नजरों से देख रहे हैं आज बिहार में पीडी भले बदल गई हो लेकिन बिहार के नवजमानों को ये याद रखना है कि बिहार को इतनी मुष्टिल्यों में डान ले वाले कौन थे साथवियों दो हजार चौदा में केंद्र में सरकार बनने के बाद जितने समय बिहार को डबल इंजिन की ताकत मिली राज्ज के विकास के लिए और ज़्यादा तेजी से काम हुआ है बिहार को जो प्रदान मंत्री पैकेज मिला था उस पर काम की रफ्तार भी तेज गती से आगे बढ़ रही है कोरोना के इस समय में भी गरीबों को सरवोच्च प्रात्विक्ता देते हुए एंडिय सरकार ने काम किया है जहां कभी गरीब का राशन राशन की दुकान में ही लूटा जाता था वहां कोरोना काल में गरीबों को मुप्त राशन गर पहुचाया गया है गरीब भुखा न सोये त्योहार ठिक से मना सके दिवाली और छट पुजा ठिक से मना सके इसके लिए मुप्त अनाज की व्यवस्ता भी की गई है इसी कोरोना के दौरान करोडों गरीब बहनों के खाते में सीधी मदद बेजी गई मुप्त गैस सिलिंडर की व्यवस्ता की गई शहरों में जो रहडी थेला चलाने वाले साती है उनके लिए भी बैंकों से आसान रोह सुनिश्चित कराया जा रहा है ताकि वो अपना काम फिर सुरू कर सकें आगे बढ़ सकें साथियों देश जहां संकट का समाधान करते हुए आगे बढ़ रहा है ये लोग देश के हर संकल्प के सामने रोडा बन कर खड़े है देश ने किसानों को बिचोलियों और दलालों से मुक्ति दिलाने का फैसला लिया तो ये बिचोलियों और दलालों के पक्षमे खुल कर मैदान में है मंदी और MSP का तो बहाना है असल में दलालों और बिचोलियों को बचाना है याद कीजिए लोग सबाद चुनाओं से पहले जब किसानों के बैंक खाते में सीधे पैसे देने का काम शुरू हुआ था तब इन्होंने कैसे कैसे ब्रह्म फलाया था जब देश की रक्षा के लिए राफिल विमानों को खरीदा गया तब भी ये बिचोलियों और दलालों की भाषा बोल रहे थे साथियों आज देश की जनता देश के किसान देश के नवजवान देख रहे हैं कि इन लोगों के लिए देश हित नहीं दलालों का हित जादा महत्पपून है इसलिए जब जब बिचोलियों और दलालों पर चोट की जाती हैं तब तब ये तिल मिला जाते हैं बौखला जाते हैं आज हालत ये हो गई है कि लोग बारत को कमजोर करने की साजी सरच रहे लोगों का साथ देने से भी नहीं हीच की चाते आप मुझे बताएए जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटने का इंतजार देश बरसों से कर रहा था या नहीं ये फैसला हमने लिया एंडिये की सरकार ने लिया लेकिन आज ये लोग इस फैसले को पलतने की बात कर रहे हैं ये कह रहे हैं कि सत्ता में आए तो आर्टिकल 370 फिर लागू कर देंगे और और इनका दूसरा हस देखिए इतना कहने के बाद भी ये लोग बिहार के लोगों से बोट मागने की हिम्मत दिखा रहे हैं जो बिहार अपने बेटे बेटियों को सीमा पर देश की रखवाली के लिए भेटता है क्या ये उसकी भावना का अपमान नहीं है मैं जवानों और किसानों की भूमी बिहार से इन लोगों को एक बात एकदम पस्थ कहना चाहता हूं ये लोग जिसकी चाहे मदद ले लें देश अपने फैसलों से पीछे नहीं हटेगा भारत अपने फैसलों से पीछे नहीं हटेगा भाई और बेहनों इन लोगों को आपकी जरुरतों से कभी सरोकार नहीं रहा इनका ध्यान रहा है अपने स्वार्थों पर अपनी तिजोरी पर यही कारण है कि बोजपूर सहीत पूरे बिहार में लंबे समय तक बिजली, सड़क, पानी जैसी मुल्ट सुविदाओं का विकास नहीं हो पाया हालत यह थी कि कैमूर में जिस दुर्गावती सिंचाई परियोजना का सिलान्यास आप याद रखिये यह सारी बाते कैमूर में जिस दुर्गावती सिंचाई परियोजना का सिलान्यास बाबू जगजिवन राम जीन ने सत्तर के दसक में किया था सत्तर के दसक में वो इतने वर्षों में भी पूरी नहीं हुई थी इस काम को NDA सरकार ही पुरा कर रही है साथियों बिहार के विकास की हर योजना को अटकाने और लटकाने वाले ये लोग है जिनोंने अपने पंदरा साल के शासन में लगातार बिहार को लूटा बिहार का मान मरदन किया आपने बहुत विश्वास के साथ इन्हे सत्ता सोपी थी लेकिन इन्होंने सत्ता को अपनी तीजोरी भरने का माध्यम बना लिया जब बिहार के लोगों ने इन्हे सत्ता से बेदखल कर दिया नितिश जी को मोका दिया तो ये बौखला गए जो बात मैं बता रहा हूँ इसको ज़रा बारी की से समझने की कोशिश कीजिए जब उनको सत्ता से बेदखल किया गया तो ये लोग बौखला गए उनके अंदर एक गुस्णा आया जहर भर गया इसके बात दस साल तक इन लोगों ने दिल्ली में यूपिये की सरकार में रहते हुए बिहार पर बिहार के लोगों पर अपना गुस्णा निकाला और मज़े याद है मैं भी गुद्रास का मुख्यमंत्री था नितीजी बिहार के मुख्यमंत्री थे और जब हम बारत सरकार की मिटिंगों में जाया करते थे नितीजी बार बार उनको कहते थे का आप बिहार के काम में रोडे मतत काईए बिहार के राजनीति का अखाडा दिल्ली को मत बनाईए लेकिन दस साल तक UPS सरकार में बैठे लोगों ने जिसको टाइक चावी करने के लिए बिहार के लोग पहुँचे हुए थे बे पराजय के गुस्षे में नितीजी को एक काम नहीं करने देते थे देश साल बरबास कर दिए नितीजी के बाद में अथारा महिने क्या हुआ यह मुझे कहने की जरूरत नहीं है आप बली भाति जानते है इन अथारा महिनों में परिवार ने क्या क्या किया कैसे कैसे खेल कीये कौनसी बाते अख़बारों में च्छाई रहती थी कौनसी बाते टीवी वालों को भाती थी ये बाते मुझे कहने की जरुरत नहीं है बिहार और देश के लोगों से छीपा नहीं है जम नितीजी इस खेल को वाप गए ये समझ गए कि इन लोगों के साथ रहते हुए बिहार का भला तो छोड़िये बिहार और पंद्रा साल पीछे चला जाएगा तो उन्हें सत्ता छोड़ने का फैसला लेना पड़ा साथियों बिहार के लिए बिहार के उजबल भविश के लिए हम फिर एक बार नितिजी के साथ आए साथियों दो हजार चौदा में प्रधान सेवक बनने के बाद यह आकड़ा लोगों को याद नहीं आ रहा है बिहार में याद कराना पड़ेगा मुझे नितिजी के साथ कंदे से कंधा मिला कर काम करने के लिए सिरिफ तीन चार साल का ही मोका मिला है बाकी तो यूपिये के साथ संगर्ष करने में बिहार का टाइम गया है लेकिन इन तीन चार वर्षों में भी कहीं पर तीन चार गुना काम किया कहीं पर पांच गुना तेजी से काम किया गया है साथियों आज NDA के सभी दल मिलकर आत्म निर्फर आत्म विश्वासी बिहार के निर्मार में जुटे है बिहार को अभी भी विकास के सफर में मीलों आगे जाना है नई बुलंदी की तरफ उडान भरनी है बीते वर्षों में बिहार के गरीब दलीत वन्चीत पिछडे अती पिछडे आदिवासी उन सब तक वो सुविदाय पहुचाने का प्रयास किया गया है जिने पाना कभी बहुत मुश्किल होता था आज उसको अपना पक्का घर बिना किसी भेदभाव के मिल रहा है आज वो भी संपन्न परिवारों की तरफ गैस चुले पर खाना बना रहा है आज उसके घर में भी सौचालय की सुविदा है आज उसके बच्चे भी बिजली की रोशनी में पढ़ाई कर पा रहे है आज वो बिमार होता है तो उसके पास पांच लाख रुपिये तक मुप्त इलाज की सुविदा है साथियों सुद्ध पीने के पानी की क्या स्तिती थी ये बिहार की बेहनों बेटियों से बहतर कौन समझ सकता है आज जल जीवन मिशन से हर गड़ जल पहुँचाने का काम तेजी से चल रहा है इस मिशन का लाप यहां इस खेत्र में रहने वाले हमारे आदिवासी भाई बेहनों को भी होगा उनके घर में भी पाईप से पानी पहुचेगा साथियों हमारे हाँ गाओं के घरों के स्वामित्व को घर का माली कौन है उसका स्वामित्व किसके पास है इन बातों को लेकर हमेशा बहुत बड़ा सवाल रहा है गाओं की जमीन इन जमीनों पर गर पुर्खों के बनाए घर इन में बर्सों से जो जो लोग रहते रहे हो लेकिन सरकारी दस्तावेजों में इनका अस्तित्व ही नहीं रहता ऐसे में अक्सर दो चार फूट को लेकर हर घर के साथ दूसरे का विबाद चलता रहता है रिष्टेदारों में विबाद चलता रहता है गाओं में जहरों होते रहते हैं मार पिटा ही होती है कभी कभी मौत बुला ली जाती है इन जमीनों पर इन गरों पर मैं बिहार के हर गाओं के नागरिक से बात विशेश रुप्षे कहना चाहता हूँ इन गरों पर आज जो उनके गरों के पास कागज हैं उनकोने कारण बैंकों से कोई कर्ज भी नहीं मिलता है भारत के गाओं में रहने वालों की इस दिक्कत को दूर करने के लिए केंद्र सरकार ने स्वामित्व योजना की शुरुवात किये है इस योजना में सब कुछ टेक्नलोजी के माध्यम से हो रहा है टेक्नलोजी कर रही है गाओं के घर, घर की मैपिंग उसको नापा जा रहा है मैपिंग कराई जा रही है सारी कारवाई के बाद गाओं के लोगों को हर एक नागरिक को उनके घर का, उनकी जमीन का स्वामित्व कार दिया जा रहा है भारत के छे राज्यों में ये योजना पाइलोट के रुपे शुरू हो गई है कुछ दिन पहले बाबु जैप्रकाद नारान जी की जैन्ति के दिन एक लाख लोगों को स्वामित्व कार दिये गए है बिहार में चुनाओं के बाद, एंडिये की सरकार बनने के बाद बहुत जन इस योजना को यहां पर भी शुरू किया जाएगा बिहार के गाउं के हर नागरिक को इसका बहुत बड़ा लाब मिलने वाला है यहां के नवजवानों को लाब होने वाला है गर के स्वामित्व कार पर गाउं का नागरिक भी बैंकों से बहुत आसानी से रून ले सकेगा कोई दिक्चत नहीं होगी यह स्वामित्व कार आपके जीवन में एक नई निश्चिन्ता लेकर आएगा साथियों सुविदा के साथ साथ बिहार के सभी बर्गों को अधिक से अधिक अवसर देने के लिए ठोस प्रयास किये जा रहे हैं दलीतों, पिछडों, आधिवास्चियों को मिलने वाले आरक्षन को अगले दस साल तक के लिए बढ़ा दिया गया है उसी प्रकार से समण समाज में जो अनामत से आरक्षन से वंचित थे उसमें जो गरीर है उनको दस प्रतिशत आरक्षन देने का दिरने भी हमारी सरकार ने किया है यही नहीं सरकारी भरती प्रक्रिया में जो सुधार किये जा रहे है उसका भी लाब बिहार को मिलना तय है इस छेत्र के भी बहुत से युआ एंट्रेंस एक्जाम के लिए बड़े शहरों का रूप करते है बार-बार होने वाली परिच्छाओं के कारण युआ साथियों का समय उर्जा और धन तीनों बरबाद होता था अब देश में अधिकतर प्रतियोगी परिच्छाओं के लिए कॉमन एंट्रन तेस की सुविदा मिलने से युआ साथियों की परिशानी कम होगी एक ही अग्जाम से सरकार के अनेक नोकरी के दरवाजे खुलेंगे साथियों एक और बड़ा प्रियास किया जा रहा है मात्रु भासा में सुच्छा को लेकर अभी हमारे डॉक्टर जैस्वाल जी जब मैं आया बड़े विस्तार से इसका वड़न कर रहे थे और ये काम जब मैं कह रहा हूँ मैं कहता हूँ मन बुद्धि कर्ब से मैं स्वर्गिया आदर्निया कर्पुरी ठाकूर सहाब को आदर्पुर्वक्सर धान्जली भी देता हूँ आज वो जहां भी होंगे हमारी सकल्पना से वो हम पर आशिरवाद बरताते होंगे भाईयो बहनो देश की सिख्षा विवस्ता में तो बिहार का गवरवशाली इतिहास रहा है मेडिकल एंजिनियरिंग समेथ सभी तक्निकी कोर्सिस को भी मात्रु भाषा में पढ़ाने की शुरुवात की जाएगी उसके कारण अंग्रेजी के अभाव के कारण गाउं का गरीब का दलीद का पीडीद का बच्चा उसका आप डॉक्टर बनने का सपना पूरा होगा इंजिनियर बनने का सपना पूरा होगा ये बहुत बड़ा अंदेड़ा हम करने जा रहा है और मैं बिहार भाजपा को बधाई देता हूं तो उन्होंने अपने चुनावी मैनिफेस्टों में इस महत पूर्ण कारकम की गोशना की है साथियों बिहार में स्वरोजगार के अवसरों के लिए भी नियंतर प्यास किया जा रहा है आज मुद्रा योजना से गरिवों को महिलाओं को युवा उद्यमियों को दुकान दारू को बिना गरंटी का रण मिल रहा है गावों में जो उद्यमी दिद्या के समू है उनको भी बैंकों से मिलने वाली सुविदा अब बढ़ाई गई है आज छोटे किसानों मचुवारों पशुपालकों सभी को किसान क्रेडिट कार्ड दिया जा रहा है पी एम किसान योजना के तहर बिहार के 74 लाग किसान परिवारों के खाते में करीब करीब 6,000 करोड रुपिये सीधे जमा कराए गए है कोई बिचोलिया नहीं कोई कट नहीं साथियों कनेक्टिविटी एंडिये की डबल इंजिल की सरकार की प्राथ्पिक्ता रही है पहचान रही है आज बिहार के करीब करीब हर गाउं तक सड़क पहुँच रही है नेशनल हाइवे चवड़े हो रहे है बिहार की नदियों पर आज एक के बाद एक नए और आधुनली पूल बन रहे है यहाँ सोन नदी पर ही न जाने कितने दसकों से अनेक पूल सिर्फ हवा में ही बने रहे थे अब इस दिशा में पूरी इमानदारी से काम चल रहा है सोन नदी पर कोईल वर पूल के समान तर फोर लेंड पूल का काम अंतिम चरणों में है बिहार को जारखन से कनेक करने के लिए भी सोन नदी पर पूल बनाया जा रहा है इस शेत्र में भी और विशेशकर नक्सल प्रभाविक शेत्रों में हजारों करोड रुपिये खर्च करके लंबी सडकों और दरजनों पूलों के निर्मान पर काम चल रहा है रेल लाइनों का बिजली करण और रेल वे स्टेशनों का सुन्दरी करण तेजी से चल रहा है सासा राम सहीत अनेक शहरों में बाइपास भी बन रहे हैं कनेक्टिविटी के साथ साथ बक्सर के चौसा में दस हजार करोड रुपिये की लागत से बनने वाले पावर प्रोजेक्ट पर भी काम शुरू हो रहा है साथियों कनेक्टिविटी सुधारने का बहुत बड़ा लाब यहां के किसानों, नवजवानों, उद्धमियों, व्यापारियों, कारोबारियों को मिलेगा इस छेत्र में आत्मनिर भार होने की बहुत बड़ी छमता है कैमूर का सोना चुर्चावल हो, या आदिवासी साथियों की वन उपज हो, फल सब्जिया हो इन सब से अब जादा आय होने की संभावना बड़ी है अब केंद्र सरकार गावों में बंदारान और दूसरी सुविदाये बनाने के लिए लाखों करोड रुपिये खर्च करने जा रही है इस से इस छेत्र में भी फूड़ पार्क जैसी सुविदाये विक्सित होंगी हाल में क्रिशी छेत्र से जुड़े जितने भी सुधार किये गए हैं उनका लक्ष ये भी है कि गाउं के पासी जादा से जादा क्रिशी से जुड़े उद्योग लगे भाईयों और बहनों आत्मंदिर भरता के संकल्प को मजबूत करने के लिए फिर नितिश जी की अगवाई में सरकार बनाना जरूरी है बिहार में भाजपां, जेडियू, हम पार्टी और वियाईपी के गड़बंदन यानी एंडिये की सरकार जरूरी है बिहार को आत्म निर्भर बनाने के लिए देश को आत्म निर्भर बनाने के लिए एंडिये की जीत जरूरी है मुझे खुशी है कि बूत लेवल पर भी एंडिये के सभी कार करता सभी राज़ितिक दलों के गटक दलों के साथ ही एक जुट हो करके पूरी ताकत से जुटे हुए है एक दुसरे के साथ ही बने हुए है इस बार तो मैं देख रहा हूँ कि मतदाता बिहार की महलाए बहने बेटिया एंडियों को जीताने के लिए पूरी ताकत जौक रही है जो भी एंडिये का है उसकी जीत के लिए ये साजा संकल्प सभी की बहुत बड़ी ताकत है आप सभी समय निकाल कर हम सभी को आशिरवाद देने आए इसके लिए आपका फिर से बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की